आइए सुनते हैं अनु सिंह चौधरी जी की कहानी प्लीज़ do not disturb. तू रोज़ इधर ही सोता है? ये पहला सवाल तो नहीं हो सकता जो कोई किसी से पूछता हो, लेकिन ये मुंबई है और यहाँ इतना वक्त नहीं है किसी के पास कि लंबी चौड़ी भूमिका के साथ कोई बातचीत शुरू की जाए। इसीलिए मुंबई में कोई भी सवाल पहला सवाल हो सकता है और आखिरी भी। बहरहाल, सवाल पूछने के बाद स्टूडियो के रिसेप्शन पर कोने में लगे लाल रंग के सोफे पर करीब करीब पसरती हुई रोहिणी ने अपनी आंखें बंद कर ली, बिना जवाब का इंतज़ार किए। रोहित को सूझा नहीं कि क्या कहे। तंग जीन्स और आधी कटी बाजू वाली टॉप से झांकती रोहिणी की उम्र की ओर ठीक से ताका भी नहीं जा रहा था। वो 35 की भी हो सकती थी और 25 की भी। उम्र का कपड़ों से कोई लेना देना नहीं होता। दरअसल उम्र का रंग रूप, फितरत, आदत किसी भी चीज़ से लेना देना नहीं होता। ऐसी कच्ची पक्की बातें अब समझ में आ रही हैं रोहित को मुंबई में रहते हुए। बॉस ने रोहित को नाइट शिफ्ट लगाने की हिदायत दी थी, मंगल बुध की डबल छुट्टी के वादे के साथ। खैर, बॉस का वादा पूरा नहीं ही होना था और इसमें रोहित को ज़्यादा नुकसान दिखता भी नहीं था। स्टूडियो में रुके रहने का कोई भी मौका वो खोना नहीं चाहता। एक तो जुलाई की उमस भरी गर्मी से निजात और दूसरा नाइट शिफ्ट की आदत तो उसे पड़नी ही चाहिए। 2 साल में असिस्टेंट एडिटर बन जाना है और 5 साल में एडिटर। बिना दिन रात स्टूडियो में मेहनत किए ये नामुमकिन था। तू जाग रहा है अब तक? रोहिणी फिर जाग गई थी। मेरा एडिटर तो सो गया रे, अपन के पास कोई काम भी नहीं। चल लोखंड वाला क्रॉसिंग से सिगरेट की डिब्बी लेकर आते हैं। रोहित की नज़रें अपने आप दूर दीवार पर टिक टिक करती चौकोर घड़ी की ओर घूम गई। नया है क्या इधर? जानता नहीं इधर रात नहीं होती। तेरे को डर लगता है तो मैं लेकर आती है, तू इधर ही बैठ, डरपोक कहीं का। मेरा एडिटर उठ जाए तो उसको बोलना मैं 15 मिनट में आएगी। नहीं मैम, मैं चलता हूँ ना साथ में, आप अकेले ऐसे कैसे जाएंगी? तो कोई सलमान खान है जो मेरा बॉडीगार्ड बनेगा? नहीं मैम, मैं तो बस। कुछ खाया कि ऐसे ही पड़ा है इधर? 2:30 बज रहे हैं, भूख लगी हो तो नीचे वड़ा पाव भी मिलेगा। खाया मैम। ऊपर जाकर उस घोड़े को बोल कर आ, हम 10 मिनट में लौटेंगे। ये फालतू में नाइट लगाते हैं हम, काम तो होता नहीं कुछ, साली नींद की भी वाट लगती है। जी। तू क्या सीधे लखनऊ से आया इधर? ऐसे बात करेगा तो इधर सब तेरा कीमा बनाकर डीप फ्रीज़र में डाल देंगे और टाइम टाइम पर स्वाद ले लेकर खाएंगे। चल अब बोल कर आ ऊपर, फिर हम तफरी मार कर आते हैं थोड़ी। रोहिणी फिर सोफे पर लुढ़क गई थी। सीढ़ियों से चढ़ते हुए उसने रोहिणी की ओर एक बार और चोर नज़र फेंकी। इतनी रात गए वाकई ये बाहर जाएगी। ऊपर एडिट स्वीट में एडिटर अस्तबल के सारे घोड़े बेचने में लगा था। बोलियां इतनी तेज़ लग रही थीं कि खर्राटों की आवाज़ साउंड प्रूफ रूम के बाहर तक सुनाई दी। FCP पर टाइमलाइन सुस्त लेटी पड़ी थी, जैसे उसे भी सिंकारा की ज़रूरत हो या फिर शायद स्मोक की। ये फिल्म स्मोक पर जाएगी ऐसा बॉस कल ही बोल रहे थे। ज़रूरत भी है, पहला ही शॉट कितना डल है। रोहित को अचानक पहले शॉट में कमरे से दंदनाता हुआ निकलता हीरो याद आ गया था। कोई इनोवेशन नहीं, न शॉट में न एडिट में।
रोहित ने टाइमलाइन को प्ले कर कर देखा। अभी तो 4 सीन भी एडिट नहीं हुए थे कल के बाद। ये नाइट लगाकर करते क्या है आखिर? इतना टाइम एक सीन एडिट करने में लगता है। शॉट्स की बेतरतीबी देखकर वो उन्हें करीने से सजाने के लिए मचलता रहा। फिर किसी के काम में दखल अंदाजी ना करने की बॉस की हिदायत को याद करके वो वापस एक किनारे खड़ा हो गया। देर तक खड़े रहने के बाद भी वो तय नहीं कर पाया कि एडिटर को जगाए या वापस लौटे। वैसे स्टूडियो की चाबी निकालकर बाहर से लॉक करने का भी एक विकल्प था। जो एडिटर उठ भी गया तो रोहिणी को फ़ोन तो करेगा ही। वैसे उसकी नींद देखकर लगता नहीं था कि अगले 2 घंटे गहरे शोर वाली सांसें निकालने और भीतर लेने के अलावा उसका बदन कोई और हरकत भी करता। जो यमराज भी आते तो डर कर लौट जाते। स्टूडियो को बंद करके रोहित रोहिणी के पीछे पीछे चलता रहा। एक तो सिगरेट के धुएं से परेशानी होती, फिर उसके साथ चलते हुए बातचीत करने की अतिरिक्त सज़ा कौन भुगतता। चौथे माले से सीढ़ियों से उतर के दोनों लोखंड वाला क्रॉसिंग की ओर मुड़ते। इससे पहले रोहिणी सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठ गई। रोहित खड़ा रहा और उसके शरीर की हरकतों को अनिश्चित आंखों से पढ़ता रहा। पहले रोहिणी ने दाहिनी हाथ से बाएं ओर का स्लीव खींचकर कंधे तक चढ़ाया, फिर बाएं हथेली में रखे सिगरेट के डब्बे को देर तक देखती रही। दाहिने हाथ की उंगलियों से एक सिगरेट निकाला, डब्बे पर उसे 3 बार ठोका, जीन्स की जेब में हाथ डालकर लाइटर निकाली और एक गहरे कश के साथ सिगरेट जलाकर वापस बैठ गई। सिगरेट की गहरी क्रश लेती हुई किसी गहरे ख्याल में डूबी हुई। तू कहाँ से आया रे इधर? रोहिणी के अप्रत्याशित सवाल से रोहित की तंद्रा टूटी और वो घबराकर वापस सड़क की ओर देखने लगा। मैं पूछ रही हूँ कि तू आया किधर से? बम्बई का तो नहीं लगता। जी इलाहाबाद से। भागकर आया? जी जी नहीं। फिर लड़कर आया होगा। रोहित ने नजरें झुका ली। अरे इसमें गिल्टी फील करने का क्या है? बम्बई भागकर आओ तभी तो लाइफ बनती है। सिगरेट पिएगा? रोहित ने सिर हिलाकर मना कर दिया। कोई लत लगे इसके लिए चंद लम्हे बहुत होते हैं। खुद को बुरी आदतों से बचाया जा सके इसके लिए पूरी ज़िंदगी भी कम पड़ जाती है। मैं भी भागकर आई, ज़्यादा दूर से नहीं, इधर ही रतलाम से। वेस्टर्न रेलवे की सीधी ट्रेन आती थी इधर। आई थी हीरोइन बनने और देख क्या बन गई। वैसे दीदी आप करती क्या है? तूने तो 10 मिनट में रिश्ता भी बना लिया, बड़ी तेज़ चीज़ है, खाली रिश्ते गलत बनाता है। रोहिणी की बात सुनकर रोहित झेप गया और 2 कदम पीछे हटकर वापस सड़क किनारे पेट्रोल पंप पर खड़ी गाड़ियों के मॉडल पहचानने की कोशिश करने लगा। गर्लफ्रेंड है? जी। गर्लफ्रेंड उधर इलाहाबाद में? जी है। गुड, जीने की वजह है तेरे पास फिर तो। क्या पूछा तूने? क्या करती हूँ? पूछ क्या नहीं करती। जी सब साले कंगना रनावत की किस्मत लेकर थोड़े आते हैं इधर। मैं देखने में कैसी लगती हूँ रे? जी GHIJK। अंग्रेज़ी इतनी ही आती है तुझे? जी नहीं, जी मतलब इससे ज़्यादा आती है।
तो अंग्रेज़ी में बोल, कैसी दिखती हूँ मैं? जी ब्यूटीफुल। बस 2-4 वर्ड और गिरा मार्केट में। प्रिटी, लवली। अब सेक्सी बोल, सेक्सी। शर्म आती है बोलने में। बोल सेक्सी दिखती हूँ, बॉम्ब टाइप। जी वही। तेरा कुछ नहीं हो सकता। गर्लफ्रेंड को कैसे पटाया रे? वो तो अपने आप प्यार हो गया। लतिका का सोचकर रोहित अपने आप मुस्कुराने लगता था। रोहिणी के ठहाके उसे फिर एक बार लिंक रोड की सख्त सड़क पर ले आए। नया मुर्गा है, तेरे हलाल होने में टाइम लगेगा अभी। एनीवे, मैं इधर हीरोइन बनने को आई थी, लेकिन अब जो करा ले सब करती हूँ। Pre production, post production, production control, और ज़रूरत पड़ी तो कास्टिंग काउच की सेटिंग भी। ये प्रोडक्शन वालों ने इतना बेवकूफ़ बनाया कि सोच लिया प्रोडक्शन करूँगी और सबकी माँ बहन करूँगी। अब पूरा बदला लेती हूँ। तू मेरी गालियों से डरता तो नहीं? जी नहीं, हमारे यहाँ भी बोलते हैं लोग ये सब। हमारे घर में अच्छा नहीं मानते। मेरे यहाँ भी नहीं मानते थे। घर छोड़ा तो तमीज़ भी छोड़ाई। तू भी साला सुधर जाएगा। चल अभी तेरे को बरिस्ता में कॉफ़ी पिलाती है। जी मैं कॉफ़ी नहीं पीता। तो ज़िंदगी में करता क्या है प्यार करने के अलावा? एडिटिंग सीख रहा हूँ। सीख ले फिर बताना, काम दिलाऊंगी तेरे को बिना किसी फेवर के। तू अच्छा लगा मुझे। अभी तो टाइम लगेगा, बेसिक्स पर हाथ साफ कर रहा हूँ। कॉन्फिडेंस से बोल, सब कर लूँगा तब काम मिलेगा। मेरे एडिटर को नहीं देखा, साला एक शॉट अपनी अकल से नहीं लगाता। छोड़ दो तो 2 शिफ्ट की एडिट में 15 दिन लगाएगा। माथे पर चढ़कर काम कराती हूँ। कमबख्त शक्ल है अच्छी उसकी, वरना रात में नींद खराब करने का कोई और मतलब ही नहीं बनता था। जी जी क्या नहीं जानता वो मेरा नया बॉयफ्रेंड है? प्रोडक्शन वालों को एडिट पर बैठे देखा कभी? तुझे वाकई टाइम लगेगा, तेरे लिए बेसिक्स भी क्लियर नहीं रे। बॉयफ्रेंड की बात सुनकर रोहित के कानों में दमदार खर्राटों की आवाज़ लौट आई थी। वो अब ऐसे गहरे सदमे में था कि उसकी ज़ुबान तालू से चिपक गई थी शायद, और उसकी आंखों के आगे एडिट स्वीट के बाहर कल रात लटकता please do not disturb का बोर्ड झूल गया था। जिस बेफिक्री से कल रात बोर्ड टांग दी गई होगी एडिट स्वीट के बाहर, उतनी ही बेफिक्री से रोहिणी अपना तीसरा सिगरेट फूकने में लगी थी अभी।
तो ये थी अनु सिंह चौधरी जी की कहानी प्लीज़ don't disturb. सुनने के लिए धन्यवाद।